Welcome back to my channel. नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौतमी और Gautamee's Recipe में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही डिलीशियस स्वीट और स्नैक्स की रेसिपी लेके आई हूँ। तो जैसे कि आप देख रहे हो कि यहाँ पर ये chikki बना रही हूँ। तो chikki की रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इसके लिए हमें लगेगा गुड़। तो हमने लगभग यहाँ पर एक कप गुड़ और दो कप मैंने यहाँ पर पीनट्स और चना लिया है मैंने भुना हुआ। तो ये दोनों का मैं आज chikki बना के आपके लिए प्रेजेंट करना चाहती हूँ। तो दोस्तों ऐसे ही वीडियो जो है लास्ट तक देखिए और मेरी वीडियो अगर पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर कढ़ाई गर्म होने के बाद लगभग एक टेबलस्पून घी डाला है और साथ ही में मैंने यहाँ कद्दूकस किया हुआ जो गुड़ लिया है मैंने तुरंत इसमें डाला है और फ्लेम हमें जो है लो से मीडियम रखना है और इस तरह से हमें कंटिन्यूसली घुमाते हुए इसको मेल्ट करना है। तो यहाँ पर हमें एक तार की चाशनी इस गुड़ को बना लेनी है। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन पर भी ज़रूर प्रेस करिए ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँगी तो उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे आ जाएगा। ऐसी बहुत सारी रेसिपीज़ मैं लेके आती हूँ तो आप ज़रूर देख सकते हो दोस्तों। और प्लेलिस्ट में भी बहुत सारे वीडियोज़ है कुकिंग के, हर एक कुकिंग की वीडियोज़ मैंने अपलोड की हुई है। इससे जो है मैंने व्रत की भी बहुत सारी रेसिपीज़ अपलोड की हुई है। तो अभी श्रावण का महीना चल रहा है तो इसमें बहुत सारे लोग जो है व्रत का नाश्ता, व्रत का खाना बनाते हैं, तो आप जाकर चेक कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर गुड़ जो है पूरा मेल्ट हो चुका है, आप देख सकते हो। ज़्यादा समय ज़ाया ना करते हुए यहाँ पर जो है मैंने इलायची पाउडर मिक्स कर दिया है और साथ ही साथ ही मैंने जो भुना हुआ सेंगदाना बिना छिलके का और मैंने यहाँ पर जो चने का दाल बनाया है तो वो इसमें हम ऐड करेंगे और तुरंत एक प्लेट ले लेंगे। प्लेट को मैंने यहाँ पर ग्रेसिंग कर दिया है ऑयल से। ऑयल से ग्रेसिंग करने के बाद हम इसमें जो है बैटर इसमें ऐड करेंगे। तो गरम गरम बैटर हम ऐड करेंगे तो chikki परफेक्टली बनेगी। तो मैं ये जो गुड़ लिया है मैंने, ये chikki का गुड़ तो नहीं है क्योंकि इसमें थिकनेस नहीं आई है, तो ये लड्डू का गुड़ है। तो फिर भी हम ट्राई करेंगे कि chikki प्रॉपरली बनने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने सारा बैटर जो है स्प्रेड कर दिया है। अभी इस बैटर को हमें ठंडा करना है। तो यहाँ पर मैं chikki बनाने के लिए शेप के लिए मैंने यहाँ पर एक छोटा सा प्लेट लिया है और उसी में मैंने यहाँ पर बैटर ऐड करके इस तरह से पहले थोड़ा सा हाथों में पानी ऐड किया है और इस तरह से मैंने फ्लैट किया है। और बाद में हमें इसको अच्छे सा शाइन शेप आने के लिए मैंने एक प्लेट का इस्तेमाल किया है। उसको थोड़ा सा पानी या तेल लगाएंगे और इस तरह से दबाकर प्रेस करके इक्वल कर देंगे। तो यहाँ पर जो है chikki हमारी बनके तैयार हो चुकी है। इसको लगभग पंद्रह से बीस मिनट ठंडा करने के लिए लगाएंगे। पंद्रह से बीस मिनट तो नहीं लगते, दस मिनट में भी ये ठंडी हो जाती है। तो देखिए दोस्तों इस तरह से मैं यहाँ पर चाकू की मदद से कट कर रही थी तो ये नहीं हो रहा था क्योंकि ये chikki का गुड़ नहीं है। chikki का गुड़ अगर होता तो ये आसानी से कट होता। यहाँ पर दोस्तों मैं चम्मच का इस्तेमाल कर रही हूँ, जो चपाती बनाते हैं वो वाला चम्मच।
तो इस तरह से मैंने छोटे छोटे टुकड़े जो है इसके कर लिए हैं चिक्की के, तो आप देख सकते हो। और जैसे कि अगर चिक्की का गुड़ होता है तो ये जो है बैटर शाइन करने लगता है। ये ठंडा हो चुका है तो आप देख सकते हो ये बैटर शाइन नहीं कर रहा है, ये लड्डू का गुड़ है। फिर भी मैंने कोशिश की है कि ये आपके लिए वीडियो प्रेजेंट करूँ, तो कोई बात नहीं दोस्तों, नेक्स्ट टाइम और भी बढ़िया मैं आपके लिए वीडियो बना के प्रेजेंट करूँगी। तो यहाँ पर हमारी ये आसान से और झटपट स्नैक्स के लिए, इवनिंग स्नैक्स के लिए या फिर छोटी सी भूख के लिए पौष्टिक और फ्रेश जो है मूंगफली की और चना की दाल की जो है मैंने यहाँ पर चिक्की बना के आपके लिए प्रेजेंट की है। तो इतनी मेहनत तो मैं ज़ाया नहीं जाने दूँगी, क्योंकि बहुत सारे वीडियोस मैं अपलोड करती हूँ तो मुझे कोऑपरेशन नहीं मिलता है। तो आ, मुझे भी होप्स होते हैं कि मैं वीडियो अपलोड करती हूँ, मेहनत से बनाती हूँ, तो मुझे भी कोई मेरे चैनल पे व्यू करे। दोस्तों इसी तरह से आसान से बनने वाली रेसिपीज़ मैं आपके लिए लेके आऊँगी। ये रेसिपी जो है परफेक्टली नहीं बनी, लेकिन टेस्ट में और स्वाद में बहुत ही बढ़िया है। इससे ब्लड सर्कुलेशन, ब्लड जो है इम्प्रूवमेंट होता है। और वैसे भी ठंड मतलब बारिश चल रहा है तो इसमें गर्माहट के लिए गुड़ खाना बहुत ज़रूरी होता है। ये दोनों भी चीज़ें बहुत ज़रूरी है, तो इसलिए मैंने चिक्की की जो है रेसिपी आपके साथ शेयर की है। अगर आपका व्रत है तो आप इसमें फुटाने ना डालें, तो इसमें आप शेंगदाने की चिक्की बना के इंजॉय कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, अगर नहीं पसंद आया तो लाइक ज़रूर करिएगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।